Hello students, welcome back to elitetutors. चलिए इसमें भी कंटिन्यू करेंगे हम इस वीडियो में चैप्टर नंबर 6 Statistics का Practice Set 6.6, और इसमें हम देखेंगे दो क्वेश्चंस, क्वेश्चन नंबर 14 और क्वेश्चन नंबर 16। और 15 क्यों नहीं किया स्टूडेंट्स, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 14 और 15 जो है वो एक टाइप का क्वेश्चन है जहाँ पे आपको Pie diagram दिया हुआ है, उसके अंदर डिटेल्स दिए हुए हैं और उसके ऊपर आपसे क्वेश्चंस पूछे, और इसके बाद जो क्वेश्चंस बचते हैं उसमें आपको Pie diagram ड्रॉ करना है, तो इसके अगले वीडियो में हम उसको कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले 14 क्वेश्चन देखते हैं और उसके बाद 16। तो 14 क्वेश्चन क्या लिखा है कि observe the adjacent pie diagram. तो ये Pie diagram आपको ऑब्जर्व करना है। फिर it shows the percentages of number of vehicles, आप देख रहे हो, passing a signal in a town between 8 A M and 10 A M. मतलब एक सिग्नल से आठ बज से आठ बज के दस मिनट के बीच में इतने परसेंटेज ऑफ गाड़ी पास हुए स्टूडेंट्स। तो Pie diagram में आपको डिटेल्स दिख रहा है, 30% कार्स, 12% टेम्पोस, 8% बसेस, 10%, अ, ऑटो रिक्शा और टू व्हीलर्स 40%। अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछा है, तो आपसे पूछा है, दो ही क्वेश्चन पूछा है। क्या बोला कि find the central angle for each type of vehicle. तो 30% है 100 में से, 12% है 100 में से, 8 10 40% है 100 में से, लेकिन इनको सेंट्रल एंगल कितना मिला है। अगर वो 30% है तो उसको एंगल कितना मिला है, अगर वो 12% है तो उसको एंगल कितना मिला है, ये आपको फाइंड आउट करना है हर टाइप के व्हीकल का। तो 30% आउट ऑफ टोटल 100% होता है, तो central angle out of total 360 degree होता है, जो मैंने आपको प्रैक्टिस सेट में ही बताया था स्टूडेंट्स। ये प्रैक्टिस सेट नहीं है, PROBLEM SET है। अगर पिछले वीडियो में भी रॉन्ग हो रहेगा स्टूडेंट्स तो आप इसको कट कर दीजिए। तो यहाँ पे भी हमको इसी तरह करना है, मतलब मैंने आपको बताया था ऐसा दो रिलेशन आपको फाइंड आउट करना है। जैसे यहाँ पे अगर आपसे पूछा है कि find the central angle of each type of vehicle, अब अगर आप कार्स के बारे में फाइंड आउट करने चल रहे हो तो कार्स के लिए अगर आपको एंगल नहीं पता है और अगर आप उसको एक्स अज्यूम करते हो, एक्स डिग्री, तो वो एंगल जो भी रहेगा वो आउट ऑफ 360 रहेगा। तो ये लेफ्ट हैंड साइड में है। इसका रिलेशन अगर राइट साइड में आप देखते हो तो कार्स 30% दिया है, तो 30% होगा आउट ऑफ 100%। तो आपको ये दो रिलेशन लिखना है। उसके बाद अगर आपको कार का पूछा है तो आपको ये 360 यहाँ से हटा के इंटू 360 करना है, और फिर आपको क्या हो जाएगा कि कार्स के लिए कितना एंगल होता है वो आपको मिल जाएगा। तो एंगल पूछा था कार का आउट ऑफ 360, अ, परसेंटेज दिया था कार का आउट ऑफ 100। तो हम, अ, 360 को यहाँ पे भेज के सॉल्व करेंगे, जो भी मिलेगा वो एक्स का वैल्यू मिलेगा, मतलब कार्स के लिए जो एंगल होगा वो मिलेगा। अब अगर उसी तरह आपको टेम्पोस का पूछा है तो टेम्पोस के लिए अगर आप वाई अज्यूम करते हो तो नीचे 360 और टेम्पोस के लिए परसेंट आएगा 12 और नीचे 100%, उसके 100 मतलब फिर 360 हमेशा वहाँ पे जाएगा। मतलब हमेशा आपको क्या होएगा, कार्स का अगर एंगल चाहिए तो thir-, अ, 30 अपॉन 100 इंटू 360, टेम्पोस के लिए अगर आपको सेंट्रल एंगल चाहिए तो 12 अपॉन 100 इंटू 360, बसेस के लिए अगर आपको सेंट्रल एंगल चाहिए तो, अ, मतलब बसेस का, या ऐसे समझिए कि हाँ ऐसे समझना है, eight upon hundred into three sixty, इसके लिए आएगा ten upon hundred into three sixty, इसके लिए आएगा forty upon hundred into three sixty. तो ये शॉर्ट करके हम इसको फाइंड आउट करेंगे, पूरे डिटेल में हम पूरा ऐसा रिलेशन दिखा के नहीं करने वाले। फिर सेकंड जो आपसे पूछा है कि if the number of two wheelers is twelve hundred, find the number of all vehicles. मतलब अगर टू व्हीलर की बात करेंगे, यहाँ पे टू व्हीलर है कि अगर टोटल टू व्हीलर ट्वेल्व हंड्रेड है तो आपको बताना है कि find the number of all vehicles, तो पूरा टोटल व्हीकल्स बताना है। मतलब ऐसा समझिए कि अगर सिर्फ टोटल नहीं, सिर्फ अगर व्हीकल टू व्हीलर वाले व्हीकल ट्वेल्व हंड्रेड है तो टोटल व्हीकल कितना है। तो इसका मतलब है कि टोटल व्हीकल आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, क्योंकि हमेशा टोटल नीचे लिखा जाता है, और है कितने ट्वेल्व हंड्रेड व्हीकल। तो इस तरफ क्या लिखोगे स्टूडेंट्स, इस तरफ आपने क्या किया है कि टू व्हीलर ट्वेल्व हंड्रेड है आउट ऑफ टोटल, तो टोटल आपको नहीं पता है क्योंकि वही आपसे पूछा है। और इस तरफ टू व्हीलर के लिए एंगल ये परसेंटेज आपको कितना दिया फोर्टी, यहाँ पर रहेगा फोर्टी और यहाँ पर रहेगा हंड्रेड। ऐसा फाइंड आउट कर सकते हो। दूसरा एक तरीका क्या होएगा कि आपने पहले वाले में जब आपने सबका एंगल निकाला था, क्योंकि पहला क्वेश्चन आपसे सबका सेंट्रल एंगल पूछा था, तो आप सेंट्रल एंगल यूज़ कर सकते हो और उससे भी फाइंड आउट कर सकते हो। आप ये तरीके से भी फाइंड आउट कर सकते हो और आप सेंट्रल एंगल से भी फाइंड आउट कर सकते हो। तो ये आपने देख लिया, हम सम्स में सेंट्रल एंगल करेंगे सो दैट आपको सेंट्रल एंगल भी समझेगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो find the central angle for each type of vehicle आपसे बोला है, तो सॉल्यूशन फर्स्ट है, हम ऐसा लिखेंगे कि सेंट्रल एंगल फॉर कार्स। तो कार के लिए अगर आपको सेंट्रल एंगल फाइंड आउट करना है तो आप जानते हो कि अगर आपको कार के लिए आपने एक्स अज्यूम किया है तो आउट ऑफ रहेगा वो 360, कार का angle upon total angle, car का परसेंटेज अपॉन टोटल। तो इसका मतलब है कि अगर कार का एंगल चाहिए आपको सेंट्रल एंगल फॉर कार्स, इसको इसका वैल्यू अगर चाहिए तो आपको 360 यहाँ पे भेजना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली आपको ऐसा बता रहा हूँ which is equal to thirty upon hundred और ये वहाँ पे गया इंटू थ्री सिक्सटी, क्योंकि पूरा स्पेस नहीं, आपको सबका सब फाइंड आउट करना है। इसके लिए मैं डायरेक्टली इतना शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, नहीं तो आप ऐसा अपॉन अपॉन करके भी कर सकते हो। अब इसको अगर सॉल्व करेंगे तो एक ज़ीरो यहाँ पे जा रहा है, एक ज़ीरो यहाँ पे जा रहा है, एक ज़ीरो यहाँ पे जा रहा है, एक ज़ीरो यहाँ पे जा रहा है। थ्री को आपको थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करना है, आपको मिलता है वन ज़ीरो एट। तो इसका मतलब है कार्स के लिए टोटल थ्री सिक्सटी डिग्री में से हंड्रेड एंड एट डिग्री मिलने वाला है। अब इसी तरह सेम पैटर्न में आपको क्या करना है, टेम्पोस का, बसेस का, ऑटो रिक्शास का और टू व्हीलर्स का फाइंड आउट करना है। तो हम सेकेंड लिखेंगे यहाँ पे कि सेंट्रल एंगल फॉर टेम्पोस। तो अब कैसा होगा, thirty upon hundred into three sixty था तो अब twelve upon hundred into three sixty रहेगा, तो which is equal to twelve upon hundred into three sixty. फिर इसको आप कैंसिल करोगे ज़ीरो ज़ीरो, फिर आपको टू के टेबल में अगर आप यहाँ पे कैंसिल करते हो, या आप ऐसा करते हो कि ट्वेल्व को थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कर देते हो, पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हो और टेन से डिवाइड करने टाइम आपको एक जीरो की वजह से एक के बाद पॉइंट पुट करना पड़ेगा। तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, टू वन, सिक्स वन ज़ा सिक्स वन सेवन, एक प्लेस गया, थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री वन ज़ा three, two six six twelve one thirteen हो जाएगा, थ्री वन थ्री और वन फोर हो जाएगा, फोर थर्टी टू अपॉन टेन होगा। तो ये टेन की वजह से एक पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा, फोर्टी थ्री पॉइंट टू हो जाएगा। तो अगर ये फोर्टी थ्री पॉइंट टू होता है स्टूडेंट्स, तो आप फोर्टी थ्री पॉइंट टू डिग्री जो है आप, अ, डिग्री में, अ, एक्सप्रेस नहीं करिए, आप उसको राउंड ऑफ करिए। तो फाइव या फाइव से छोटा रहेगा तो आप इसको हटा दीजिए और इसको अप्रॉक्सीमेटली लिखिए फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री डिग्री। तो आपको ऐसा लिखना है स्टूडेंट्स। तो ये सेंट्रल एंगल आपको मिल गया टेम्पोज के लिए। अब हम फाइंड आउट करते हैं बसेस के लिए। तो हम लिखेंगे central angle for buses which is equal to eight upon hundred into three sixty. एक एक जीरो यहाँ पे कैंसिल हो रहा है। फिर से आप क्या करिए, थर्टी सिक्स को एट से मल्टीप्लाई करिए, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, एट फोर, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और ये ट्वेंटी एट हो जाएगा। फिर twenty two eighty eight upon अगर टेन है तो ट्वेंटी एट पॉइंट एट हो जाएगा। अगर ये ट्वेंटी एट पॉइंट एट होता है तो ये फाइव से ज़्यादा है, तो आप इसको नाइन कर दिए, ट्वेंटी नाइन कर दीजिए। जैसे ये फाइव से कम था तो आपने इसको छोड़ के फोर्टी थ्री रखा, रखा है। उसी तरह ये फाइव से ज़्यादा है तो आप क्या करोगे, ट्वेंटी एट से ज़्यादा कर दोगे, which is equal to approximately twenty nine. और अगर फाइव रहेगा तो फाइव ही रखना स्टूडेंट्स। तो अब इसके बाद हम फाइंड आउट करते हैं ऑटो रिक्शा के लिए। तो हम लिखेंगे central angle for auto rickshaw which is equal to ten upon hundred into three sixty, जिसमें ये ज़ीरो, ये ज़ीरो कैंसिल हुआ, ये ज़ीरो और ये ज़ीरो कैंसिल हुआ। वन इंटू थर्टी सिक्स आपको एग्जैक्टली थर्टी सिक्स डिग्री मिल रहा है। फिर एक ही बचता है टू व्हीलर, तो यहाँ पे लिखेंगे central angle for two wheelers which is equal to forty upon hundred into three sixty. एक ज़ीरो ये कैंसिल हो रहा है, एक ज़ीरो ये कैंसिल हो रहा है, एक ज़ीरो ये, एक ज़ीरो ये कैंसिल हो रहा है। थर्टी सिक्स को अगर आप फोर टाइम मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलता है हंड्रेड एंड फोर्टी फोर डिग्री। तो आपका पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया स्टूडेंट्स। तो चलते हैं अभी सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन आपसे क्या बोला कि if the number of two wheelers is, uh, twelve hundred, find the number of all vehicles. तो इस बार टू व्हीलर का जो नंबर है, सॉरी, uh, हाँ सिर्फ टू व्हीलर जो है वो ट्वेल्व हंड्रेड है, टोटल कितने व्हीकल्स आपको नहीं मालूम है। तो आप ऐसा कर सकते हो, इक्वल के एक साइड में, अ, ट्वेल्व हंड्रेड सिर्फ और सिर्फ टू व्हीलर और टोटल सब कभी भी नीचे होता है स्टूडेंट्स, तो टोटल यहाँ पे रहेगा टोटल, और जो आपको पूछा है जिसको आप एक्स अज्यूम कर सकते हो, तो टोटल नंबर ऑफ व्हीकल यहाँ पे करोगे। तो लेफ्ट साइड में क्या रहेगा, लेफ्ट साइड में मैंने आपको बोला था या तो आप फोर्टी परसेंट दिया है टू व्हीलर के लिए अपॉन हंड्रेड लिख सकते हो, या तो आप एक काम और कर सकते हो, टू व्हीलर का आपको एंगल मिल चुका है, यहाँ पे टू व्हीलर का एंगल आपको वन फोर्टी फोर डिग्री मिला है, इसका एंगल आपको वन फोर्टी फोर डिग्री मिला है, तो आप ऐसा भी कर सकते हो one forty four upon three sixty, मतलब आप ये दोनों को लेके सॉल्व कर सकते हो या ये दोनों को लेके सॉल्व कर सकते हो, आपकी मर्जी स्टूडेंट्स। हम ये दोनों को लेके सॉल्व कर रहे हैं बिकॉज हमने वन फोर्टी फोर डिग्री निकाला है और ऐसा कुछ नहीं है, आप इन दोनों को लेके भी सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे लिखते हैं सॉल्यूशन नंबर टू, और यहाँ पे अज्यूम करेंगे कि let the number of all vehicles be x. जो इन्होंने पूछा है कि टोटल कितने व्हीकल है वो बताइए, तो हमने उसको एक्स अज्यूम कर लिया है, तो ये टोटल है स्टूडेंट्स। और आपको टू व्हीलर कितना दिया है ट्वेल्व हंड्रेड, तो आप ये भी लिख दीजिए कि the number of two wheelers is twelve hundred. अब रिलेशन लिखेंगे, क्या रिलेशन लिख रहे देखिए कि the central angle for two wheeler upon total central angle, जो क्या टोटल एंगल मतलब थ्री सिक्सटी, मतलब वन फोर्टी फोर डिग्री जो आपको मिला था। तो central angle for two wheeler upon total angle which is equal to Two wheeler, number of two wheelers upon number of all vehicles, मतलब एक्स, जो आपने यहाँ पे एक्स अज्यूम किया है। तो रिलेशन एकदम क्लियर है स्टूडेंट्स, यहाँ पे नंबर ऑफ टू व्हीलर है और अपॉन टोटल व्हीलर है, और यहाँ पे central angle for two wheeler है और अपॉन टोटल एंगल है। अब हम क्या करते हैं, सेंट्रल एंगल जो है इसके जगह पे 144 लिखते हैं, क्योंकि ये आपने फाइंड आउट किया पीछे, तो ये 144 है और अपॉन ये रहेगा 360 which is equal to number of two wheeler आपको दिया है 1200, तो यहाँ पे रहेगा 1200 और अपॉन एक्स। अब आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे, एक्स को 144 से मल्टीप्लाई करोगे और इक्वल का साइन लिख के 1200 को 360 से मल्टीप्लाई करोगे। एक बार ऐसा लिखेंगे कि x multiply by 144 which is equal to 1200 multiply by 360। फिर अगर आपको एक्स का वैल्यू चाहिए तो 144 को आप वहाँ पे भेज के डिवाइड करोगे, तो हम ऐसा लिखेंगे therefore x which is equal to 1200 multiply by 360 upon 144। अगर ये आप डिग्री का साइन नहीं लिख पाओगे चलेगा स्टूडेंट्स, फाइनली आपको लिखना है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए ट्वेल्व ट्वेल्व ज़ा वन फोर्टी फोर होता है, आप जानते हो, और ट्वेल्व थ्री ज़ा अगर आप चाहो तो ये भी कर सकते हो, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स और ये ज़ीरो। फिर ये दोनों को आप कैंसिल कर सकते हो, ट्वेल्व वन ज़ा और ट्वेल्व वन ज़ा और ये दो ज़ीरो, मतलब ट्वेल्व हंड्रेड ज़ा ट्वेल्व हंड्रेड। अब हंड्रेड को अगर आप थर्टी से मल्टीप्लाई करोगे तो आप जानते हो आपको मिल जाता है थ्री हंड्रेड। तो एक्स का वैल्यू थ्री हंड्रेड मिला, मतलब टोटल जो व्हीकल्स, oh सॉरी थ्री थाउजेंड, एक्स का वैल्यू अगर आपको थ्री थाउजेंड मिला, मतलब आपको टोटल जो व्हीकल्स हैं वो थ्री थाउजेंड है, जिसमें से ट्वेल्व हंड्रेड टू व्हीलर्स है, और बाकी का अगर आपसे पूछा है तो वो भी आप निकाल सकते हो। फिर हम क्या करेंगे, फाइनली हमसे जो दोनों क्वेश्चन बोला था उसको समराइज करके फाइनली हम आंसर दिखाएंगे ऐसा कि कार्स 108 डिग्री है, टेम्पोस 43 डिग्री है, बसेस 29 डिग्री है, ऑटो रिक्शास 36 डिग्री है, टू व्हीलर्स 144 डिग्री है। और सेकंड क्वेश्चन में जो आपने पूछा था, मतलब इन्होंने जो पूछा था वो लिखा हमने कि the total number of vehicle 3000। चलिए ये 14 क्वेश्चन आपका फिनिश होता है, 16 क्वेश्चन करते हैं। 16 क्वेश्चन क्या लिखा है, a survey of students was made to know which game they like. तो एक सर्वे किया गया बच्चों का ये पूछने के लिए कि उनको कौन कौन से गेम पसंद है। The data obtained in the survey, उस सर्वे में जो भी डेटा मिला is presented in the adjacent pie diagram, ये Pie diagram में आ, बता दिया है। If the total number of students are 1000, अब ये टोटल स्टूडेंट्स जितने भी हैं, जितना जितनों का सर्वे हुआ है वो 1000 है। तो अब से आपसे जो पूछा वो तो बता रहा हूँ, यहाँ पे हुआ क्या है, 63 डिग्री मिला है फुटबॉल के लिए, लेकिन कितने बच्चे ने फुटबॉल पसंद किया ये आपको नहीं मालूम है। उसी तरह 54 डिग्री हॉकी के लिए मिला है, 72 डिग्री अदर्स के लिए मिला है, क्रिकेट के लिए 81 डिग्री मिला है। 81 डिग्री अगर सबसे हाईएस्ट डिग्री है तो आप समझ सकते हो कि ज़्यादा लोगों ने जो पसंद किया है वो है क्रिकेट। आपसे जो पूछा वो देख लेते हैं। हमसे पूछा है कि how many students like cricket, तो हमसे पूछा कि कितने लोगों को क्रिकेट पसंद है, फिर how many students like football, फिर how many students prefer other games, फिर बाकी का जो बचा गेम्स है वो बाकी लोग कितने लोग पसंद करते हैं। तो चलिए मैं आपको एक क्रिकेट वाला बता रहा हूँ, फिर बाकी आप खुद भी कर सकते हो, बहुत ईजी स्टूडेंट्स, आप खुद ही कर लोगे। अभी का भी आप फिनिश कर लीजिए वीडियो के देखने के बाद। How many students like cricket, तो हम अज्यूम करेंगे, हाँ रिलेशन यही करेंगे। चलिए रिलेशन पहले आपको बता देता हूँ कि अपने से पूछा कि how many students like cricket, cricket कितने लोगों को पसंद है। अगर आपने बोला कि एक्स लोगों को क्रिकेट पसंद है तो आपको लिखना पड़ेगा एक्स और upon total students. Total students आपको दिया है ना स्टूडेंट्स वहाँ पे वन थाउजेंड, तो x upon one thousand which is equal to cricket के लिए जो एंगल है वो एटी वन डिग्री है और वो रहेगा थ्री सिक्सटी में से। तो ऐसा लिखिए या आप ऐसा लिख सकते हैं eighty one upon three sixty which is equal to x upon one thousand. मतलब एटी वन डिग्री मिला है क्रिकेट को आउट ऑफ थ्री सिक्सटी में से। कितने लोग क्रिकेट पसंद करते हैं आउट ऑफ वन थाउजेंड में से। फिर आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके एक्स का वैल्यू जैसे निकालोगे आपको ये पता चल जाएगा कि कितने स्टूडेंट्स लाइक करते हैं क्रिकेट का। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन लिखते हैं। तो यहाँ पे ऐसा लिखते हैं कि सोल्यूशन वन में कि let the students who like cricket be x. Cricket को पसंद करने वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो एक्स हैं। और फिर हम लिखेंगे कि the central angle for cricket is eighty one degree और आप टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स भी लिख सकते हो। चलिए मैं अरेंज करके इस तरह लिख देता हूँ तीनों चीज़ कि let the students who like cricket be x. X वो है जो वो स्टूडेंट्स है जिनको क्रिकेट पसंद है। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आपको दिया है one thousand. Central angle for cricket, cricket के लिए सेंट्रल एंगल 81 डिग्री दिया है। अब रिलेशन हम क्या करेंगे, हम रिलेशन ऐसा लिख सकते हैं कि the central angle for cricket, central angle of for cricket upon total कितना रहेगा 360। यहाँ पे 81 आएगा क्योंकि सेंट्रल एंगल फॉर क्रिकेट आपको दिया है। तो 81 the central angle for cricket upon total 360 which is equal to, यहाँ पे टोटल नीचे तो यहाँ पे भी टोटल नीचे रहेगा, मतलब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है टोटल वो नीचे आएगा और ऊपर कौन रहेगा, वो बच्चे जो क्रिकेट को लाइक करते हैं। तो हम ऐसा लिखेंगे कि students liking cricket upon total number of students. तो याद रखिए टोटल हमेशा नीचे रहता है, यहाँ पे एंगल का टोटल है और यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का टोटल है। यहाँ पे कितना एंगल मिला है क्रिकेट को और यहाँ पे कितने लोग पसंद कर रहे हैं क्रिकेट को। अब सेंट्रल एंगल आपको दिया है 81 और स्टूडेंट्स लाइकिंग क्रिकेट को आपने एक्स अज्यूम किया है और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आपके पास 1000 है। तो ये डेटा में कैसे आप चेंजेस लाओगे, यहाँ पे लिखोगे 81 अपॉन इसके जगह पे लिखोगे 360 which is equal to students liking cricket वो एक्स रहेगा, यहाँ पे लिखोगे x upon total number of students आप लिखोगे 1000। फिर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे एक्स को 360 से और 81 को 1000 से, तो लिखेंगे 81 multiply by 1000 which is equal to x multiply by 360। या उल्टा कर सकते हो, पहले इसको और फिर बाद में इसको भी ले सकते हो स्टूडेंट्स। तो हम ऐसा लिखेंगे कि x का वैल्यू कैसे मिलेगा, 360 को यहाँ पे लाएंगे, मतलब 81 मल्टीप्लाई बाय 1000 अपॉन 360 यहाँ पे आया divide by 360 which is equal to वहाँ पे बचेगा x। अगर आप पहले ऐसा लोगे तो x इस तरफ बचेगा और अगर पहले आपने इसको ले लिया है तो x उस तरफ बचेगा। वन इन द सेम है स्टूडेंट्स। अब इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे एक एक जीरो कैंसिल हो रहा है, नाइन के टेबल में जा रहा है ये, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स और नाइन नाइन ज़ा एटी वन, फिर ये फोर के टेबल में चला जाएगा, फोर टू ज़ा एट, दो बचता है ट्वेंटी, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। नाइन को ट्वेंटी फाइव से अगर आप मल्टीप्लाई करते हो तो आपको मिलता है टू ट्वेंटी फाइव। तो इसका क्या मतलब हो गया कि total two twenty five students out of one thousand ऐसे हैं जो क्रिकेट को पसंद करते हैं। अब आपका जो सेकेंड क्वेश्चन था वो क्या था, सेकेंड क्वेश्चन फुटबॉल का था, फुटबॉल का स्टूडेंट्स। तो उसके लिए आप क्या करोगे, 63 upon 360 which is equal to, इसके लिए आप अज्यूम कर लिए वाई और अपॉन टोटल कितना रहेगा 1000, और फिर इसको सॉल्व कर लीजिए तो आपको मिल जाएगा फुटबॉल के आ, आ, मतलब स्टूडेंट्स जो पसंद करते हैं। अगर आपको अदर गेम्स का पूछा है तो अदर गेम्स यहाँ पे है, मतलब 72, तो 72 डिग्री रहेगा आउट ऑफ 360 और विच इज़ इक्वल टू यहाँ पे अगर आप जेड एज्यूम करते हो तो आउट ऑफ रहेगा वापस से 1000। तो मेरे हिसाब से आप ये सॉल्व कर सकते हो स्टूडेंट्स। तो मैं यहाँ पे सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, इसको आप सॉल्व कर लिए, कर लीजिए, ट्राई कर लीजिए अभी का अभी। सेम इसी पैटर्न पे रहेगा। Let the students who like football be Y assume करिए, total number of students are 1000, the central angle for football is 63 degree, उसके बाद बाकी सेम रिलेशन रहेगा। उसी तरह आप अदर्स के लिए भी कर सकते हो। मैं आपको डायरेक्टली आंसर बता रहा हूँ यहाँ पे कि आपको जो फाइनल आंसर मिलेगा वो मिल रहा है कि स्टूडेंट्स हु लाइक क्रिकेट, वो अपने 225, अ, अ, इसको कैलकुलेट किया है। Students who like football 175 मिलने वाला है और students who prefer other games are 200। तो होप करता हूँ कि आप इसको सॉल्व कर लोगे अभी का अभी जैसे आप वीडियो देखते हो। तो चलिए फिर, अ, मिलते हैं, आगे के दो क्वेश्चन बचते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you very much.